नमस्कार दोस्तों, The Nirmaan में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग एक महत्वपूर्ण टॉपिक को लेकर चर्चा करने जा रहे हैं। हाल ही में कृषि ग्रामीण विकास मंत्रालय ने एक पोर्टल लॉन्च किया है जिसका नाम है Nandi Portal. ये Nandi Portal चर्चा में क्यों है? ये इसलिए चर्चा में है क्योंकि जितने भी पशु होते हैं, हमारे मवेशी होते हैं, जितने भी, ये पोर्टल उनके टीकाकरण, उनके वैक्सीनेशन से रिलेटेड रहा है। ठीक है, तो ये हो सकता है आगामी किसी भी परीक्षा के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकता है आपके लिए कि Nandi Portal का संबंध किससे है या Nandi Portal क्या है। हालांकि जो नाम से हमको दिखता है कि Nandi Portal मतलब ये कुछ रिलेटेड है गाय से या बैल से रिलेटेड है, तो <clears throat> यहाँ पे आपको वो प्रश्न के माध्यम से आपको कंफ्यूज कर सकता है कि Nandi Portal किससे संबंधित है। तो Nandi Portal के बारे में हम लोग विस्तृत जानकारी लेते हैं। सबसे पहले Nandi Portal है क्या? केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री श्री पुरुषोत्तम रूपाला ने कृषि भवन नई दिल्ली में नई दवा और टीकाकरण प्रणाली के लिए एनओसी मंजूरी पोर्टल नंदी की शुरुआत की है। मतलब क्या हुआ? मतलब ये है कि जो नंदी है ये नई दवा और टीकाकरण प्रणाली से संबंधित है ये पोर्टल। इस पोर्टल में DASD केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन के सुगम पोर्टल के साथ बिना किसी रोक टोक अधिक सुव्यवस्थित तरीके से पशु चिकित्सा उत्पाद प्रस्तावों का मूल्यांकन और जांच करने के लिए पारदर्शिता के साथ नियामक अनुमोदन प्रक्रिया को सरल बनाएगा। Nandi Portal की शुरुआत पशु टीकाकरण कवरेज पहल और मोबाइल पशु चिकित्सा इकाइयों एमवीयू के बाद एक और उल्लेखनीय कार्य है। मतलब जो आपका Nandi Portal है यह आपके पशु टीकाकरण और पशु चिकित्सा से ही संबंधित है। बस इस पोर्टल से के आ जाने के बाद से क्या होगा कि जो भी हमारा टीकाकरण है मवेशियों का या पशुओं का, वो टीकाकरण या कोई भी नई दवा जो लॉन्च हो रही है बाज़ार में इन मवेशियों से संबंधित, उन सभी का आगमन बाज़ार में और टीकाकरण का फाइनल अप्रूवल, ये सारी चीज़ें बहुत आसानी से हो सकेगी अब इस पोर्टल के बाद से। ये पहल व्यावसायिक दृष्टिकोण से भी शोधकर्ताओं और उद्योगों को एक मूल्यवान सहायता प्रदान करेगी। पशुपालकों में जागरूकता बढ़ाने और लॉजिस्टिकल सुविधाओं में सुधार से दवाओं की खपत में भी वृद्धि होगी। इस पोर्टल से लाभ क्या मिलेगा? लाभ जैसा पहला लाभ यही है कि अगर आपके पशु जो हैं वो अगर टीकाकरण उनका होता रहेगा टाइम टू टाइम, या उनकी जो दवाइयाँ हैं वो दवाइयाँ उनको टाइम से मिलती रहेगी, समय से मिलती रहेगी, तो साधारण सी बात है कि हमारे जो मवेशी हैं, हमारे जो लिवली लाइवली स्टॉक है जो भी हमारे, वो स्वस्थ रहेंगे। अगर वो स्वस्थ रहेंगे, और हम सभी को पता है कि हमारी जो भारत की अर्थव्यवस्था वो कृषि आधारित अधिक है, और जो कृषि के लिए मवेशियों का स्वस्थ रहना काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। इस वजह से वो स्वस्थ रहेंगे तो हमारी जो कृषि अर्थव्यवस्था है वो अच्छी होगी। हमारा जैसे एक दुग्ध उद्योग है जो हमारे पशु संबंधित ही है, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। हमारा जो बायोमास है जो पशु आधारित है वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये सारे सब कुछ इसमें इनडायरेक्ट आ जाता है इसमें कि अगर हमारे मवेशी अच्छे रहेंगे तो ये सारी चीज़ें हमारी अपने आप ही अच्छी रहेगी। तो हमारे जो Nandi Portal के लाभ है उस पर एक नज़र डाल लेते हैं। पशु चिकित्सा टीकों का न केवल पशु स्वास्थ्य और उत्पादन पर बल्कि सुरक्षित खाद्य आपूर्ति बढ़ाने और पशु से मानव में संक्रामक रोगों के संचरण को रोकने से मानव स्वास्थ्य पर भी बड़ा प्रभाव पड़ा है और पड़ रहा है। मतलब हमारे अभी जो एक एक अभी बीच में चला था कि पशु के जो भी रोग हैं वो मानवों पे भी हो रहे थे, तो Nandi Portal से अगर हम लोग पशुओं को टाइम टू टाइम समय पे ही अगर हम टीकाकरण करते रह रहे हैं तो ये जो एक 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 पशु आधारित एक जो हमारे संक्रामक रोग पैदा हो रहा था मानवों पर भी, वो भी एक चेन यहाँ पे टूट जाएगी, जिससे हमारा पशु और मानव दोनों ही सुरक्षित रहेंगे। ये हमारे पूरे इकोसिस्टम का एक हिस्सा है। हमारे पशुधन को स्वस्थ रखना और टीकों तथा दवाओं की नियमित आपूर्ति बनाए रखना एक महत्वपूर्ण है। नंदी, जिसका पूरा नाम है नई दवा और टीकाकरण प्रणाली के लिए एनओसी मंजूरी की शुरुआत के साथ DASD अपनी पशु महामारी तैयारी पहल APPI के हिस्से के रूप में निर्धारित हस्तक्षेपों को प्राप्त करने की दिशा में आगे बढ़ रहा है। हम लोग यहाँ पे एक नाम बार बार देख रहे हैं DAASD। ये DASD है क्या? DASD कुछ नहीं है, ये पशुपालन और डेयरी विभाग है। हम लोग इसके बारे में भी थोड़ी सी एक चर्चा कर लेते हैं कि DASD है क्या, एक एक थोड़ा सा प्रकाश डालते हैं इस विषय पर भी। DASD एक PASA Bharat सरकार की अध्यक्षता में पशु स्वास्थ्य के लिए अधिकार प्राप्त समिति है। एक अधिकार प्राप्त समितियों की स्थापना के माध्यम से नियामक प्रक्रिया में सुधार करने की दिशा में एक ये काम कर रहा है। ये भारत में लचीली, किसान केंद्रित पशु स्वास्थ्य प्रणाली बनाने और भारत के पशुधन क्षेत्र की दीर्घकालिक सफलता सुनिश्चित करने के लिए परिवर्तन करने की दिशा में भी काम कर रहा है। ECAH के तहत नियामक उपसमिति, जिसमें उद्योग और शिक्षा जगत के विभिन्न पशु चिकित्सा विशेषज्ञ शामिल है, का गठन व्यापक रूप से विचार विमर्श करने, कुशलतापूर्वक कार्रवाई करने और विभाग में पशु चिकित्सा वैक्सीन, जैविक दवाओं की प्रस्तुति पर सिफारिश या नीति इनपुट प्रदान करने के लक्ष्य के साथ किया गया है। तो आज के टॉपिक में हम लोगों ने Nandi Portal के बारे में देखा और साथ ही में एक DASD के बारे में भी देखा, पशुपालन और डेयरी विभाग के बारे में भी हम लोगों ने चर्चा करी। उम्मीद है कि ये जानकारी आपके आगामी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगी और जल्दी हम एक नए महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ फिर से आपके सामने उपस्थित होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।